हेलो गुड मॉर्निंग गाइस, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel Online Study Bazar पे। गाइस आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ यूपी बोर्ड 10th क्लास इंग्लिश का मॉडल पेपर 2022 के लिए। तो गाइस चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये जो मॉडल पेपर है आपका यूपी बोर्ड 10th क्लास इंग्लिश अंग्रेजी का मॉडल पेपर है, ठीक है, 2022 के लिए। और इसका जो पूर्णांक है आपका वो है 70 नंबर, और मॉडल पेपर का जो टाइम है आपका वो है 2 घंटा 15 मिनट, ठीक है। जैसा कि आप सब जानते हैं यूपी बोर्ड ने कोरोना को देखते हुए आपका जो सिलेबस है वो 30% कम कर दिया है, ठीक है। तो उसी के हिसाब से आपका टाइम रहेगा एग्जाम में, 2 घंटा 15 मिनट आपका टाइम रहेगा शायद, ठीक है, 3 घंटा भी हो सकता है। आगे देखिएगा, यहाँ पे कुछ इंट्रोडक्शन है पेपर के बारे में। आपका जो पेपर है वो 2 सेक्शन में डिवाइड है, सेक्शन ए और सेक्शन बी में। सेक्शन ए भी आपका 35 नंबर का रहेगा, सेक्शन बी भी आपका 35 नंबर का रहेगा। 70 नंबर का आपका पेपर रहेगा, 30 नंबर आपको प्रैक्टिकल के मिलेंगे, ठीक है। तो इस टाइप से आपका 100 नंबर कंप्लीट रहेगा।
यहाँ से आपका सेकंड पेज स्टार्ट है, सेक्शन ए, ठीक है। और यहाँ पे बताया गया है कि कौन सा प्रश्न जो है आपका कितनी नंबर का है, तो आप लोग चाहो तो इन्हें पढ़ सकते हो, ठीक है। यहाँ पे सेक्शन बी के बारे में बताया गया है कि कौन सा प्रश्न कितने नंबर का है। उसके बाद में यहाँ से आपका सेक्शन ए स्टार्ट है और देखिएगा, read the following passage and answer the questions given below it. आपको जो है ये पैसेज पढ़ना है, उसके बाद में जो क्वेश्चन नीचे दिए हुए हैं तो उसका आपको आंसर लिखना है, ठीक है। तो आप पढ़ सकते हैं इसे पैसेज को, यहाँ से स्टार्ट है the major portion of my ashes से और यहाँ तक है port of India, part of India, ठीक है। तो आपका पहला क्वेश्चन ये रहा, व्हाट इज नहीं, write the name of the lesson from which the above noted passage has been taking, who is the author of the lesson, write the name of the lesson. यहाँ पे जो है आपको लेसन का नाम लिखना है, ये जो लाइन से आपका पैसेज है किस लेसन से लिया गया है तो उसका आपको नाम लिखना है, ठीक है। तो ये जो है आपका passage the Ganga, the Ganga chapter से लिया गया है, ठीक है। उसके बाद में ये पूछ रहे हैं who is the author of the lesson, इस लेसन के लेखक कौन हैं, तो इसके लेखक हैं आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू, पीटी नेहरू। आगे देखिएगा, यहाँ से आपका फोर्थ पेज स्टार्ट है और अगला क्वेश्चन आपका ये रहा बी, ठीक है। Why did the author want, why did the author want the major portion of his ashes be scattered over the fields of India, ठीक है। लेखक जो है वो अपनी अस्थियों का जो वो होती है राख, ठीक है, अंतिम संस्कार करने के बाद में, तो उस जो राख है वो उस राख को स्कैटर्ड है, उस राख का बिखराव करना क्यों चाहता है भारतीय खेतों पर, ठीक है। तो ये आपको बताना है।
उसके बाद में आपका दूसरा क्वेश्चन ये रहा, answer one of the following questions in about sixty words. दो क्वेश्चन आपके दिए हुए हैं तो दो में से आपको कोई सा भी एक क्वेश्चन कर देना है सिक्सटी वर्ड में, ठीक है। तो कोई सा भी आप कर सकते हैं, युधिष्ठिर का है और लेंचो का है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से आपका तीसरा क्वेश्चन स्टार्ट है, answer two of the following questions in about twenty five words each. यहाँ पे जो है आपको तीन क्वेश्चन दिए हुए हैं तो तीन में से जो है आपको कोई भी दो क्वेश्चन कर देने हैं। यहाँ पे आपका सुकरात का है, ठीक है। Why did Socrates say to the जज इन द कोर्ट, मतलब सुकरात ने जज से क्या कहा था, ठीक है। What did Socrates say to the जज इन द कोर्ट, सुकरात ने जज से क्या कहा था कोर्ट में, ये आपको बताना है। उसके बाद में है आपका what does Pandit Nehru want India to get rid herself of, ठीक है, इसके बारे में बताना आपको। Why did Lencho not want the rest of the money to be sent through the mail. तो तीन हैं आपके यहाँ पर, तीन में से आपको कोई से भी दो कर देने हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से आपका चौथा क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है, match the words of list A with their meanings in list B. List A का आपको मिलान करना है, मैचिंग करनी है लिस्ट बी के साथ में, ठीक है। तो कर सकते हैं आप, देखिएगा। आपका पहला है vast, V A S T, vast, इसका मतलब होता है व्यापक या विशाल, ठीक है। तो इसका हो जाएगा आपका hug, H U G E, hug, hug होता है आपका विशाल। सेकंड है आपका admire, A D M I R E, admire, admire का मीनिंग होता है प्रशंसा करना, ठीक है। तो इसका हो जाएगा आपका एप्रिसिएट, एप्रिसिएट भी होता है प्रशंसा करना, सराहना करना। थर्ड है आपका रेपुटेशन, रेपुटेशन होती है फेम, प्रसिद्धि, ठीक है। तो इसका हो जाएगा आपका फेम, रेपुटेशन, प्रसिद्धि, प्रतिष्ठा, तो इसका हो जाएगा फेम। फोर्थ है आपका रिलक्टेंट, ये होता है आपका अनिच्छुक, तो इसका हो जाएगा आपका अनविलिंग, ठीक है, अनविलिंग हो जाएगा सेकंड पे जो है ये लिस्ट बी में। तो यहाँ पे आपका पांचवा पेज फिनिश हो जाता है। उसके बाद में देखिएगा यहाँ से आपका छठा पेज स्टार्ट है और आपका पहला क्वेश्चन है पांचवा, छठे पेज पे आपका पांचवा क्वेश्चन है, read the following lines of poetry and answer the questions given below it. आपको जो है पोइट्री की ये लाइंस पढ़नी है और जो नीचे क्वेश्चन है उसके आपको जवाब देना है। ये ए रहा और ये बी रहा, ठीक है। ये आपको लाइन पढ़ लेनी है और उसके बाद में यहाँ पे आपको इनका जवाब देना है। लाइन्स ये रही आपकी, let us, let us then be up and doing with a heart for any fate, still achieving still pursuing, learn to labour and to wait, ठीक है। तो आपका क्वेश्चन ये रहा, write the name of the poet and the poem from which the above stanza has been taken, ठीक है। यहाँ पे जो है आपको पोइट का नाम लिखना है, ये जो लाइंस हैं इसके पोइट का आपको नाम लिखना है, तो उनका नाम है जेम्स रसल लावेल, ठीक है। और ये बोल रहे हैं and the poem from which the above stanza has been taken, ठीक है। आपको इस पोएम का भी नाम लिखना है, ठीक है। ये जो लाइंस हैं किस पोएम से ली गई हैं उसका भी आपको नाम लिखना है। तो ये जो लाइंस हैं द फाउंटेन पोएम से ली गई हैं, ठीक है, द फाउंटेन चैप्टर से ली गई हैं और इसके लेखक जेम्स रसल लावेल। आगे देखिएगा छठा क्वेश्चन, गिव द, सॉरी यहाँ पे देखिएगा एक क्वेश्चन और है आपका B, point out the rhyming words in the stanza. तो यहाँ पे आपको इसका जवाब भी देना है, ठीक है। दो क्वेश्चन है आपके यहाँ पे पाँचवें में। आगे देखिएगा छठा, give the central idea of the poem of the following poems. आपको जो है दो पोएम दी हुई हैं तो दो में से जो है आपको किसी एक का सेंट्रल आइडिया लिखना है। द फाउंटेन भी है आपका और द विलेज सॉन्ग भी है, ठीक है। और उसके अथवा में है आपका यहाँ पे, उसके बाद में अगर आपसे सेंट्रल आइडिया याद नहीं है तो आप जो है यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। इसके अथवा में दिया हुआ है write four lines from one of the poems given in your text book. आपको किसी भी पोएम की जो आपकी टेक्स्ट बुक में है उसकी चार लाइनें आपको लिखनी है, फोर लाइन्स, ठीक है। और इसमें आपको एक ध्यान रखना है, do not copy out of the lines, ठीक है। Do not copy out the lines given in the in this question paper, ठीक है। आपको वो लाइन नहीं लिखनी है जो कि इस पेपर में है, इस पेपर से हटकर आपको कोई सी भी अपनी बुक की चार लाइन्स लिख देनी है पोइट्री की, ठीक है। अगर आपके सेंट्रल आइडिया याद नहीं है तो। उसके बाद में यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन है, answer two of the following questions in about twenty five word each. तीन क्वेश्चन दिए हुए हैं तो तीन में से जो है आपको दो करने हैं ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में, ठीक है। कोई सा भी आप चाहें। Why was Edison taken out of the school, और सेकंड है आपका why was Vikramaditya praised by one and all, और ये है आपका third, why was Edison get a beating from his mother, ठीक है। तो कोई सा भी आप कर सकते हैं, दो करने हैं आपको। एडिसन को स्कूल से क्यों निकाला गया और विक्रमादित्य की प्रशंसा सब क्यों करते हैं और एडिसन जो था अपनी माँ से क्यों पिटा था, ये क्वेश्चन है आपके। आगे देखिएगा, यहाँ से आपका आठवां पेज स्टार्ट है। Point out true and false in in the following statements. चार आपके स्टेटमेंट्स हैं, इसमें आपको जो है ट्रू और फॉल्स आपको बताना है। आपका पहला स्टेटमेंट ये रहा, Edison was found Edison was fond of making experiments. Edison जो था वो एक्सपेरिमेंट करने का शौकीन था, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल सही है, ट्रू है ये, ठीक है। यहाँ पर आपको लिखना है ट्रू। आगे देखिएगा B, Vikramaditya did not love justice. Vikramaditya जो थे वो न्याय को प्रेम नहीं करते थे, तो ये हो जाएगा आपका फॉल्स।
आगे देखिएगा C, as a child Edison was not fond of asking questions. As a child, एक बच्चे के रूप में एडिसन जो था, Edison was not fond of asking questions, एक बच्चे के रूप में एडिसन क्वेश्चन पूछने का शौकीन नहीं था, ठीक है, ये इनका स्टेटमेंट है। एक बच्चे के रूप में एडिसन क्वेश्चन सवाल पूछने का शौकीन नहीं था, तो ये बात बिल्कुल गलत है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका फॉल्स। आगे देखिएगा D, the eagle flew up to, the eagle flew up into the sky bearing the slab upon his head. मतलब जो एंगल था वो देवता अपने सर पर रखकर, जो स्लैब थी अपने सर पर स्लैब को रखकर उड़ गया, ठीक है, तो ये बात भी बिल्कुल सही है, ट्रू इसका आंसर है। आगे देखिएगा नवा question, select the most suitable alternative to the, to the select the most suitable alternative to complete the following statements. यहाँ पे जो है आपको ये विकल्प टाइप से हैं आपके, ठीक है, तो जो सही है आपको उसे सिलेक्ट करना है। King Vikramaditya was famous for his, king Vikramaditya जो थे वो किस चीज़ के लिए फेमस थे? आपका पहला ऑप्शन है क्रूअल्टी एंड टायरनी, ठीक है, सेकंड है आपका लव एंड अफेक्शन, और थर्ड है आपका सिंसर, सिंसर, सिंसरिटी, सही है, सिंसरिटी एंड होनेस्टी, और फोर्थ है आपका जस्टिस एंड लर्निंग, ठीक है, तो इसमें आपका थर्ड वाला राइट हो जाएगा, सिंसरिटी एंड होनेस्टी। आगे देखिएगा B, the judgement seat of Vikramaditya was found in, जो विक्रमादित्य की जजमेंट सीट थी वो कहाँ पाई गई थी, ठीक है, आपका पहला ऑप्शन है नालंदा, सेकंड ऑप्शन है कुशीनगर, थर्ड ऑप्शन है उज्जैन और फोर्थ ऑप्शन है पटना, ठीक है, तो ये पाई गई थी उज्जैन में, ठीक है, उज्जैन वर्तमान मध्य प्रदेश में पड़ता है। आगे देखिएगा, during the first world war Edison made, प्रथम विश्व युद्ध के टाइम पे एडिसन ने बनाए। आपका पहला ऑप्शन है ट्वेंटी वन टाइम इन्वेंशंस, सेकंड है टेन वर टाइम इन्वेंशंस, थर्ड है आपका फोर्टी वर टाइम इन्वेंशंस और फोर्थ है आपका थर्टी वन टाइम इन्वेंशंस, ठीक है, तो इसमें आपका थर्ड राइट आंसर है फोर्टी वर टाइम इन्वेंशंस, चालीस आविष्कार किए थे इसने, ठीक है। आगे देखिएगा यहाँ पे आपका दसवां पेज स्टार्ट है। When Edison tried his experiments on his servant, servant girl, जब एडिसन ने अपने जो प्रयोग थे अपनी नौकरानी की लड़की पर किए तो क्या हुआ, ठीक है, तो सी फेल इल इसका राइट आंसर है। यहाँ से आपका सेक्शन भी स्टार्ट है, ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं वो वीडियो भी जो है काफ़ी लंबी हो चुकी है, ठीक है गाइस।
यहाँ पे आपका बारहवां पेज है, ठीक है। और इंग्लिश ट्रांसलेट के लिए भी आता है आपसे, ठीक है। ऐसे वैसे सब लिखना है आपको। यहाँ पे आपको ऐसे लिखना है, my mother an ideal principle और एन इंडियन फार्मर। और गाइज बस इतना ही था पेपर में आपके। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी।